आज तो निफ्टी ने एक अच्छा मूव दिया और मैंग निफ्टी जरूर रेंड में रेंज बाउंड हो गया क्योंकि एक्सपारी थी तो आप लोग यही साइकलोजी के साथ काम करेंगे कि कल भी निफ्टी में कोई मॉनिंग में बड़ा मूव आएगा नीचे की तरफ और फिर वो रिकावर होके रेंज बाउंड हो जाएगा लेकिन फ्रेंड देखें यह जो साइकलोजी है ना यह हर एक इंडेक्स में काम नहीं करती है ठीक है मला यह कि मैंग निफ्टी में ऐसा होगा ठीक तो आप एकसा एक्सपेक्ट मत कीजिएगा हो सकता है कि शुरू में र अब देखते हैं फ्रेंड कि यह कितना जाती है 50 परसेंट इसकेंडल का करेक्ट होती है या फिर इससे भी ज्यादा डीपर करेक्शन आता है ठीक बीज़र दोसों से लेके बीचज़ा 21 एकंकीस एकंकीस एजार आफ सो तक क्या यह पूरा का पूरा वेंज है प्रेंड तो यह सोला सो पॉइंट है आठ सो पॉइंट आया तो याने 21,000 तक बजार आ जाएगा ठीक पॉसिबिल्टी एसपर फिबोने की यहीं तक आती है अब हम लोग वीकली चार्ट पर चलते हैं कि क्या लेवल है इंपोर्टेंट क्या 21,000 आ सकता है या 21,400 के आसपर को इंपोर्टेंट सपोर्ट है देखे हमने पहले भी बात बोली थी कि 21,400 एक इंपोर्टेंट लेवल है उसके ओपर बजार निकल गया यहां पर अगर बजार 21,400 को अराम से ब्रेक करके नीचे आता है तो यह हम अपने माइंड में रखके चलेंगे कि इस कैन भी डिस्टिबूशन हो सकता है अभी डिस्टिबूशन डिस्टिबूशन ने करा या डिस्टिबूशन रिटेल के पैसा बनाने वाला को डिया यह यह आप समझ जाहिए वही मार्केट को चला रहा है ठीक हम कह नहीं सकते कौन चलाएगा कौन नहीं चलाएगा ठीक है अब देखे फ्रेंट्स यह अल्मोंस 90 डिग्री के एंगल है तो करेक्शन तो बनता है यह यहां से क्रेट करके ऐसे आए या फिर यह पूरा ऐसा ही गोमते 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 तब उपर की तरफ निकल जाए मैं एक नट पिलाव यह सपोर्ट लेगा कि नहीं लेगा. एस पर वीकली चार्ट ठीक, अब हम लोग वीकली चार्ट से डेली चार्ट की तरफ मूव करते हैं, ठीक है, डेली चार्ट पर यह अल्मोस 90 डिक्री का एंगल क्या बता रहा है, कि भई यह बता रहा है प्रेंट्स की 21,800 पे तो एक मेजर रेजिस्टेंस सा बना हुआ चोटे टाइम फ्रेम के उपर और इसने फिलहाल उसके नीचे 21,640 को ब्रेक कर दिया है 21,500 के आसपस आ जाके सपोर्ट लिया है जो कि इस उपर जाती ही रेली का 1.618 था ठीक है तो 21,420 जो है एक इंपोर्टन सपोर्ट का काम करना चाहिए अगर वो भी ब्रेक हो जाता है फिर आपको कोई फॉल देखने को मिलेगा बजार में ठीक है अब हम लोग आवली चार्ट पर चलते हैं आवली चार्ट पर हमने जो ट्रेड दिया था उसको क्या हुआ 21,500 का उससे 450 का टार्गेट था तो पहला टार्गेट एक चीज़ हो गया तो यह मैंने क्यों दिया था मैंने इसलिए था कि इसके बाद कॉंसॉलिडेट कर सकता है अब 21,500 से या 450 से सो या 500 पॉ करता है तो आप यहां बुक करके एक पर वेट कलीजिए कि 400 के नीचे चले जैसे 400 के नीचे चलेगा दोसो तीस और 21,000 पचास आएगा या फिर उपर अगर जाता है 590 के आसपास ता तिल 21,500 तो वहां पर देखेगा कि वहां पर अगर यह नहीं निकल पा रहा क्योंकि यह रेजिस्टेंस हो गया तो फिर फ्रेंट्स वहां पर शॉट कर दीजेगा और दूसरा सिनेरियो मैं दूसरा तरीका बताता हूं पंदर में चाट पे इंट्राडे की अनल्सिस भी करेंगे यह देखीजे यह 21,600 यहां पर भी बता रहा है कि भाही इसके ओपर निकलेगा तो फिर रुख जाएगा तो फिर खामका जो पैसा कमाया हुआ हो वह वेस्ट हुजाएगा हमारा ठीक है तो यहां पर निकलने की सलाह होगी अगर यह इसके ओपर निकलता है पान्सो पचास से नंब्बे के अब देखे अब देखें एक तेखेंगे इक आपके फिर पूरा एक जोन है अब माली जे कल प्लैट खुलके नीचे की तरफ जाता है और एकिसार चार्सो अस्टी से पान्सो के आसपास सपोर्ट बनाता है पहला यह ठीक है अगर सपोर्ट बनाता है तो जो डेकर रेंज का हाई होगा जैसे ही वह उपर की तरफ ब्रेक करेगा तो तो एक्तिस पान्सो पचास से छेसो के बीच में और वहां पर रेजिस्टेंस फेस किया तो वहां पर आप शॉट करी सकते हो यह हमारा डिसकेशन हो गया तीसरा उसके ऊपर निकलेगा तो हमें कॉल भाई करनी है एक के शेसो अस्टी से नब्बे के लिए चौथा सिनेरियो यह है कि नीचे निकले 1,330 का हमारा दूसरा टार्गेट है आप बोलोगे कि 1,390 तक 430 से 390 क्यों बैट करना है ठीक तो देखे फ्रेंट्स यह 430 के असपास डिमांड जोन देखे किता जबरदस्ता है ठीके ना यहां से लेके 390 तक में अगर बजार थोड़ता कोई लोर विक बना क्यों मैंने यह बात बुली यह आपको क्लियर हो गया होगा और यह मैंने उपर क्यों बताया क्योंकि यह रेजिस्टेंस है 590 तक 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 उसके उपर 600-690 आ जाएगा ठीक है और जो स्विंग ट्रेडर्स हैं उनको भी मैंने बता दिया कि अगर उपर निकलता है उपर टिक और वापिस उसके नीचे ट्रेड करने लगे तो चाहिए दुबारा एंट्री लिए मैं तो लेलूंगा एंट्री फिर मैं 15 मिंट के हसाफ से ट्रेल करके फिर उसके अबरली के हसाफ से ट्रेल करना शुरू करूंगा क्योंकि मेरे को लग राय की पॉसिबिल्टी है इसी हफ तो आपको अनलसी समद मैं योगी फ्रेंट्स अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल नोटिफेकेशन जरूर आन कर दिजेगा जिससे कि आने वाली वीडियो की नोटिफेकेशन मिती रहे वीडियो पसंद आई हो तो लाइक किजिए शेर किजिए कमेंड क नोटिफेकेशन मिती वीडियो तो लाइक किजिए थैंक यू थैंक यू थैंक यू थैंक यू वरी मुच फ्रेंट्स वर वातिंग देविडियो